ये story the third level Jack Finney के द्वारा लिखी गई है।
class ट्वेल्थ की सेकेंडरी बुक सप्लीमेंट्री का फर्स्ट चैप्टर the third level है।
इंग्लिश स्टूडेंट, यह story 31 years old man Charlie के इर्द गिर्द घूमती है। उसने अपनी लाइफ में एक अजीब सा एक्सपीरियंस किया। एक बार वह ऑफिस से लेट हो जाता है तो वह न्यूयॉर्क के ग्रांड सेंट्रल स्टेशन जाने के लिए सबवे का यूज़ करता है। सबवे की मीनिंग स्टूडेंट अंडरग्राउंड वे होता है। और वह ग्रांड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड फ्लोर पर पहुंच जाता है, जो कि रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं करता, अर्थात वह केवल इमेजिन ही करता है। अब वह सोचता है कि अगर ग्रांड सेंट्रल स्टेशन में केवल दो ही फ्लोर है तो मुझे ऐसा क्यों लगता है कि मैं थर्ड फ्लोर पर पहुंच गया। तो इस बात का समाधान पाने के लिए वह अपने फ्रेंड सैम से डिस्कस करता है। सैम जो उसका फ्रेंड है वो एक साइकेट्रिस्ट है, जो कि साइकेट्रिक किसे कहते हैं, जो ऐसे डॉक्टर जो कि दिमाग का इलाज करते हैं, यानी कि मेंटल प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालते हैं, उसे कहते हैं।
चार्ली अपनी फ्रेंड के साथ डिस्कस करता है कि मैं इमेजिनरी में Third Level पर पहुंच गया 1894 के, अर्थात जब दुनिया में बहुत शांति थी, और आगे बताता है कि मैं 1894 के गेल्सबर्ग सिटी में जाने के लिए दो टिकट लेने, एक अपने लिए
एक अपनी वाइफ लुइसा के लिए खरीदने टिकट काउंटर पर गया। तो टिकट काउंटर ने कहा कि ये करेंसी जो तुम्हारे पास है ये इलीगल है, इस समय ये चलने वाली करेंसी नहीं है, ये तो बहुत ओल्ड करेंसी है। तो चार्ली डर जाता है और वहाँ से चला जाता है। अब वह उस काउंटर पर जाता है जहाँ करेंसी एक्सचेंज कर सकता था, तो उसे 300 डॉलर के बदले केवल 200 डॉलर ही प्राप्त होते हैं। तो वह सेटिस्फाइड हो जाता है क्योंकि एटलीस्ट उसको और उसकी वाइफ को 1894 के गेल्सबर्ग में पहुंचने की टिकट तो मिली, जिससे कि वह वहां शांति से रह पाएगा। अब वह सेकंड फ्लोर तक जाता है और Third Level को ढूंढने की कोशिश करता है, लेकिन उसे Third Level नहीं मिलता। तो उसने यह बात अपने दोस्त को बताई। तो उसके दोस्त सैम ने उसे समझाया कि यह तुम केवल हॉलुसिनेटिंग कर रहे हो, अर्थात तुम केवल इमेजिन ही कर रहे हो, कोई Third Level नहीं है। वास्तव में Third Level एग्जिट ही नहीं करता। और सैम चार्ली से यह भी कहता है कि तुम Third Level मत ढूंढो और वैसे भी तुम 300 डॉलर बर्बाद कर चुके हो। और डॉक्टर ने यह भी बताया कि तुम अपनी परेशानी से भागने के लिए शेल्टर ढूंढ रहे हो ताकि तुम अपनी परेशानी से बच सको। अब चार्ली ने अपना ध्यान Third Level से हटाकर स्टैम्प कलेक्टिंग में कर दिया। स्टूडेंट, ये स्टैम्प कलेक्टिंग उसकी हॉबी थी जो वो पहले से करता था। तो यहाँ पे Third Level उसको जब नहीं प्राप्त होता है तो फिर से वो स्टैम्प कलेक्टिंग की अपनी हॉबी को कंटिन्यू करता है, जो कि वह सालों पहले अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए किया करता था। तो कुछ दिन बाद उसको स्टैम्प कलेक्टिंग करते समय सैम का लेटर मिलता है, जो कि काफ़ी दिनों से गायब है।
उस लेटर में सैम ने लिखा था कि चार्ली, मैं ग्रांड सेंट्रल स्टेशन के Third Level 1984 के गेल्सबर्ग में चला गया हूँ, क्योंकि Third Level से स्टूडेंट वहाँ की ट्रेन मिलती होगी ना 1984 के गेल्सबर्ग जाने के लिए वहाँ Third Level से मिलती होगी। तो अब वो उसका फ्रेंड कह रहा है कि मैं वहाँ पहुँच गया हूँ गेल्सबर्ग में, और तुम और लुइजा Third Level ढूंढना बंद मत करना क्योंकि मैं Third Level ढूंढ चुका हूँ। एक्चुअली जो सैम होता है स्टूडेंट वो भी हेलुसिनेटिंग कर रहा होता है, अर्थात वह भी केवल इमेजिन ही कर रहा होता है। तो यहीं पे स्टूडेंट हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। I hope this video lecture is very helpful to you. If yes, please like this video, share this video and also comment on this video. Subscribe my channel for more videos. Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।